नमस्कार, मैं सुनील कुमार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, शिक्षण अधिगम के जो नवाचार है वो अपना टॉपिक चल रहा है उस और उसके अंतर्गत अपन ने जो पहला जो पार्ट था उसके अंतर्गत एस आई क्यू ई जो है state initiative for quality education, उसके अंतर्गत अपन ने बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र और इसके अलावा अपन कह सकते हैं गतिविधि आधारित शिक्षण एवं सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के बारे में विस्तृत रूप से उसमें अपन ने चर्चा की थी। तो आप इस वीडियो से पहले आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, लगभग 40 मिनट का वीडियो है। शैक्षिक परिदृश्य में पूरी पूरी संभावना है, लगभग तीन से चार क्वेश्चन उसमें से पढ़ने की पूरी संभावना है। तो आज अपन बात कर रहे हैं शिक्षण अधिगम के नवाचार में दीक्षा पोर्टल के बारे में। देखिए, सबसे पहले अपन बात करेंगे दीक्षा जो पोर्टल है, इस पोर्टल की शुरुआत कब हुई थी। दीक्षा जो पोर्टल है इसकी शुरुआत पाँच सितंबर 2017 को। इसकी शुरुआत कब हुई थी? पाँच सितंबर 2017 को इसकी शुरुआत हुई थी। किसके द्वारा? केंद्रीय मानव संसाधन और जो विकास मंत्रालय है, जिसको अपन वर्तमान में शिक्षा मंत्रालय कहते हैं, उसके द्वारा इस राष्ट्रीय डिजिटल माध्यम की शुरुआत की गई थी। इस पोर्टल का जो फुल फॉर्म नाम है दीक्षा, ये जो है digital infrastructure for knowledge sharing. तो आपको इसका जो फुल फॉर्म है वो आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा चेंज कर दे तो आप कंफ्यूज होने की पूरी संभावना। तो अच्छी तरीके से इसको याद कर लिए, digital infrastructure for knowledge sharing. आगे इसके बारे में अपन बात करते हैं कि ये जो है ये किसके द्वारा विकसित किया गया। ये वन इस हाँ one nation one nation one platform, one nation one platform के आधार पर एनसीईआरटी के द्वारा, किसके द्वारा? एनसीईआरटी है, उसके द्वारा इस प्लेटफॉर्म को विकसित किया गया, या अपन कह सकते हैं इस दीक्षा पोर्टल को विकसित किया गया। अब आपको साधारण भाषा में समझना है इसको कि ये दीक्षा पोर्टल है क्या। दीक्षा पोर्टल जो है ये क्या होता है कि जैसे शिक्षकों को प्रशिक्षण देने के लिए एक मंच है, ठीक है। इस पर जैसे निष्ठा जो प्रोग्राम है, निष्ठा कार्यक्रम, ठीक है, उसके माध्यम से शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाता है। लेकिन बड़ी बात यह है कि जो जो भी प्रशिक्षण दिए जाते हैं उन प्रशिक्षण दिए जाने का जो ऐप कौन सा है, वो उस ऐप का नाम है दीक्षा ऐप। जैसे जो भी शिक्षक है, जैसे तो वो शिक्षक क्या करते हैं, सबसे पहले इस ऐप को डाउनलोड करते हैं और एन जितने भी शिक्षा विभाग है उसके द्वारा अगर कोई भी प्रशिक्षण होता है तो इस ऐप, कौन सा ऐप, दीक्षा ऐप पर वो प्रशिक्षण प्राप्त करते हैं। और ये जो दीक्षा ऐप है इसकी सबसे महत्वपूर्ण जो बात ये है कि ये शिक्षकों के लिए उनको मान लीजिए आगे उनको प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए हो, चाहे अपन बात करेंगे बालकों को अभ्यास एवं गृह कार्य प्रदान करना हो, उनका व्याख्यान सामग्री उनको उपलब्ध कराना हो, क्विज प्रतियोगिता, उन सब के लिए ये एक अच्छा एक पोर्टल है।
तो इसकी ये महत्वपूर्ण बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो इसको अपन कह सकते हैं नेशनल टीचर्स प्लेटफॉर्म के रूप में भी अपन इसको कह सकते हैं। तो इसका उद्देश्य क्या हो गया? इसका उद्देश्य अपन कह सकते हैं, देखिए इसका उद्देश्य क्या हो गया, शिक्षकों के व्यावसायिक उन्नयन व विद्यार्थियों के लिए, वह विद्यार्थियों के लिए विषय वस्तु से संबंधित अतिरिक्त सामग्री उपलब्ध करवाना। तो ये इस दीक्षा पोर्टल का उद्देश्य है शिक्षकों को एक तो प्रशिक्षण प्रदान करना एवं विद्यार्थियों के लिए विषय वस्तु से संबंधित अतिरिक्त सामग्री उपलब्ध करवाना। तो दीक्षा पोर्टल की शुरुआत कब हुई? पाँच सितंबर 2017 को, और इसका फुल फॉर्म क्या है? Digital infrastructure for knowledge sharing. अब अपन बात करते हैं, ये जो दीक्षा पोर्टल वो मुख्यतः भारत का ऐप है जिसके अंदर सभी राज्य भी सम्मिलित है। हो सकते हैं इसमें कुछ राज्य अपनी तरफ से भी कुछ विशेष ऐप डेवलप डेवलप करें। तो इसी संदर्भ में राजस्थान में अगर अपन बात करें तो राजस्थान में, राजस्थान राज्य में जो ऐप डेवलप किया गया वो कौन सा था? दीक्षा राइज। उस ऐप का क्या नाम था? उस ऐप का नाम था दीक्षा राइज। अब यहाँ पे जो दीक्षा राइज है, अब इसकी कोई जो महत्वपूर्ण बात क्या है, ये राजस्थान का पोर्टल है। वैसे मैंने अभी बात की थी कि पूरा जैसे उसके आधार पर भी है, लेकिन ये राजस्थान के शिक्षकों के लिए कौन सा पोर्टल विकसित किया गया, अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको बताना है दीक्षा राइज ये राजस्थान राज्य के लिए विकसित किया गया है, ठीक है। किसके द्वारा? शिक्षा विभाग एवं एनसीटीई के द्वारा। किसके द्वारा? शिक्षा विभाग एवं एनसीटीई के द्वारा इसको विकसित किया गया है। शिक्षा विभाग एवं एनसीटीई के द्वारा, ठीक है। यहाँ ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखने वाली है। शिक्षा विभाग एवं एनसीटीई के द्वारा ये दीक्षा राइज विकसित। अब दीक्षा तो आपको पता है, इस राइज का फुल फॉर्म क्या है? Rajasthan Interface, Rajasthan interface for school educators. ये इसका राइज का फुल फॉर्म है Rajasthan interface for school educators. पूरी पूरी संभावना है कि आपको इसका फुल फॉर्म पूछ लिया जाए, जो भी चाहे एस आई क्यू ई है, सी सी ए है, सी सी पी है, और इसके अलावा ए बी एल है, R I S C rise है, दीक्षा है, ये फुल फॉर्म आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। इनसे आपको क्वेश्चन पूरे जो है शैक्षिक परिदृश्य पार्ट में पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो ये दीक्षा राइज के बारे में महत्वपूर्ण क्या चीज़ हो गया, ये राजस्थान के शिक्षकों के लिए राजस्थान में विकसित एक पोर्टल है। उसका क्या नाम बताना आपको, दीक्षा राइज। और अगर भारतीय परिप्रेक्ष्य में अगर आपको पूछ लिया जाए वो वो किसके द्वारा विकसित किया गया था, वो N C E R T के द्वारा विकसित किया गया था। वो किसके द्वारा विकसित किया गया था, N C E R T के द्वारा। और जो ये जो दीक्षा राइज है, चाहे दीक्षा का है अपन, उसमें इसमें क्या है कि जो संस्था प्रधान है या जो भी शिक्षक है उनके लिए कठिन टॉपिक्स हेतु और उनको जो निर्माण से संबंधित सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से इस पर टीचिंग एंड लर्निंग कंटेंट्स भी उपलब्ध करवाया गया है, जिसको अपन शॉर्ट में कहते हैं टी एल सी, जिसको शॉर्ट में अपन क्या कहेंगे, टी, एक minute, teaching and learning contents, T L C. आपको ये भी पूछा जा सकता है कि टी एल सी का फुल फॉर्म क्या है, टीचिंग एंड लर्निंग कंटेंट। तो कहने का मतलब ये जो दीक्षा राइज है या दीक्षा है वो क्या है, एक तरीके से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। वो क्या है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। तो दीक्षा और ये जो है इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जो दीक्षा राइज है उसका ध्येय वाक्य अपन क्या कह सकेंगे, ध्येय वाक्य दीक्षा राइज का हमारे शिक्षक हमारे नायक। तो दीक्षा राइज एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, शिक्षकों के लिए है और विद्यार्थियों पर भी इसका अपन कह सकते हैं बेनिफिट है। तो इसका आदर्श वाक्य क्या हो गया, हमारे शिक्षक हमारे नायक। और ये विकसित, इसका जो विकास है, डेवलप किसके द्वारा किया गया है, अभी मैंने बताया था, शिक्षा विभाग एवं एनसीटी के द्वारा, ठीक है।
इसमें जो माइनर डिफरेंस है, इस जो दीक्षा और दीक्षा जो राइज है उसमें ये डिज़ाइन किसके द्वारा किया गया है, एक तो ये बात समझनी है, यानी इसको तैयार किसके द्वारा किया गया है, शिक्षा विभाग एवं एनसीटीई के द्वारा। और इसको डेवलप किसके द्वारा किया गया है, यानी इसको विकसित, वो आपको ध्यान रखना है R S C E R T जो है उदयपुर, उसके द्वारा। ये महत्वपूर्ण जो ध्यान रखने वाली बात है, इसको डिज़ाइन किसके द्वारा किया गया है, दीक्षा राइज को शिक्षा विभाग एवं एनसीटीई के द्वारा। और इसको डेवलप किसके द्वारा विकसित किया गया है, R S C R T के द्वारा। और इसके अब अपन बात करते हैं इसके उद्देश्यों के बारे में, ठीक है। आपको पता है कि R S C R T है, उसके बारे में एक अलग से विस्तृत रूप से एक वीडियो बनाऊंगा मैं उसमें। इसमें आर एस सी आर टी में लगभग छः विभाग है, उसके अंतर्गत इन छह विभाग का अलग अलग कार्य है। तो जैसे ये जो ऐप डेवलप किया गया था, या अपन कह सकते हैं इसको विकसित किया गया था, किसके द्वारा विकसित किया गया था, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी जो विभाग है R S C R T है, उसके छह विभाग है। उसमें एक विभाग है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी विभाग, और जिसका मुख्यालय कहाँ पे है, अजमेर में है। जिसका मुख्यालय कहाँ पे है, अजमेर है। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी विभाग। आपको ये शिक्षण संस्थान के बारे में भी पूछा जा सकता है। तो राइज का उद्देश्य अपन पढ़ लेते हैं, इसका मोटा मोटा जो उद्देश्य है, ठीक है, शिक्षकों को गुणवत्तायुक्त मंच उपलब्ध कराना। दूसरा जो उद्देश्य है अपन बात करें, शिक्षकों का व्यक्तिगत व व्यावसायिक विकास करना। तीसरा इसमें शिक्षकों द्वारा शिक्षकों द्वारा विद्यार्थियों में सीखने की क्षमता विकसित करना।
ये हो गए दीक्षा जो राइज है उसका उद्देश्य। तो अब थोड़ा सा एक बार इनके जो मोटे मोटे जो क्वेश्चन है महत्वपूर्ण उनके बारे में मैं चर्चा कर लेता हूँ, लिखूंगा नहीं, केवल आपको बोलूँगा कि अगर आपको ये पूछा जाता है कि शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय स्तर का मंच कौन सा है तो आपको बताना है दीक्षा। अगर आपको पूछा जाता है कि दीक्षा का फुल फॉर्म क्या है, digital infrastructure for knowledge sharing. इसके अलावा अगर क्वेश्चन ये आता है कि दीक्षा पोर्टल की शुरुआत कब की गई, तो 5 सितंबर 2017 को इसकी शुरुआत की गई थी। इसके बाद दीक्षा पोर्टल का विकास किस संस्था के द्वारा किया गया था, दीक्षा राइज की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ दीक्षा पोर्टल की बात कर रहा हूँ, तो वो N C E R T के द्वारा विकसित किया गया था। और दीक्षा राइज क्या है, तो ये भारत के शिक्षकों का मंच नहीं है, बल्कि ये राजस्थान के शिक्षकों का मंच है। फिर इसके अलावा अगर अपन क्वेश्चन जो बनने वाले हैं संभावित, दीक्षा राइज से कौन लाभान्वित होते हैं, तो ध्यान रखिए दीक्षा राइज जो है उससे शिक्षक भी लाभान्वित होते हैं, विद्यार्थी भी लाभान्वित होते हैं और अभिभावक भी लाभान्वित होते हैं। ये सभी के लिए एक मंच है, ठीक है। तो आपको पूछा जाता है कि मान लीजिए राजस्थान में जो दीक्षा राइज है उसकी सामग्री जो है उसको तैयार करना या उसको विकसित करना जो है, ठीक है, उसकी सामग्री मटेरियल जो है वो किसके द्वारा तैयार किया गया। ऐप की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, उस पर जो सामग्री कौन तैयार करता है वो R S C R T करती है, ठीक है। और दीक्षा जो राइज है उसका फुल फॉर्म क्या है, Rajasthan interface for school educators. तो ये थी दीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण बात। अब अपन चर्चा करते हैं स्माइल प्रोग्राम के बारे में, जो अन्य जो नवाचार है स्माइल प्रोग्राम, बिल्कुल इजी भाषा में समझिए, ठीक है। दोस्तों आप सबको पता है कि कोविड नाइन्टीन जो है उसके दौरान जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जो है वो सभी जगह मोस्टली बाधित हुई थी, ठीक है। लेकिन राजस्थान जो सरकार है बालकों के हित में हमेशा प्रयासरत रही है और इसी संदर्भ में राज्य में विद्यार्थियों का शैक्षिक जो विकास बिना रुके जारी रहे, इसी को ध्यान में रखते हुए शिक्षा विभाग एवं विभिन्न संसाधनों ने शिक्षा विभाग के द्वारा विभिन्न संसाधनों का उपयोग करते हुए कुछ शैक्षिक नवाचार किए गए और उन शैक्षिक नवाचारों में एक महत्वपूर्ण जो नवाचार है वो है स्माइल प्रोग्राम। तो स्माइल जो प्रोग्राम है उसकी शुरुआत कब हुई थी? कोरोना काल के दौरान हुई थी। और क्यों हुई थी? सबसे महत्वपूर्ण कि जो बालक उनकी जो शिक्षा है बिना रुके शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जारी रहे, इस उद्देश्य से स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी। तो स्माइल जो प्रोग्राम है उसकी शुरुआत कब की गई थी? स्माइल प्रोग्राम जो है उसकी शुरुआत की गई थी 13 अप्रैल 2020 को। स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत कब की गई थी? 13 अप्रैल तेरह अप्रैल इसकी शुरुआत की गई थी तेरह अप्रैल 2020 को। और स्माइल जो प्रोग्राम है उसका फुल फॉर्म क्या है? Social media interface for learning engagement. ये स्माइल का फुल फॉर्म है social media interface for learning engagement. और ये स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत कब हुई थी? तेरह अप्रैल 2020 को। तो यहाँ पे जो सबसे पहले स्माइल प्रोग्राम जो है ये एक किसके, ये व्हाट्सएप आधारित है, व्हाट्सएप आधारित ये प्रोग्राम है जिसके अंतर्गत जो शिक्षण अधिगम जो सामग्री है व्हाट्सएप के द्वारा भेजी जाती थी। यानी इसके अंतर्गत प्रतिदिन नौ बजे, प्रतिदिन नौ बजे व्हाट्सएप का जो ग्रुप बनाया गया और उसमें ये जो लिंक जो है शिक्षण अधिगम सामग्री से संबंधित वो ग्रुप में प्रतिदिन नौ बजे शेयर कर दिया जाता था और बालक घर बैठे शिक्षण जो अधिगम अपनी जो प्रक्रिया है वो जारी रख सकते थे। तो इसका जो एक अपन कह सकते हैं इसका ध्येय वाक्य क्या था? हर सवेरे नौ बजे, हर सवेरे नौ बजे हर घर में घंटी बजे। सीधी सी बात है, कोरोना में घर में ही रहना था तो इसलिए हर सवेरे नौ बजे हर घर में घंटी बजे, ये इस स्माइल प्रोग्राम का ध्येय वाक्य था। अब इसके अंतर्गत जो स्माइल प्रोग्राम जो है उसके अंतर्गत मैंने बताया कि स्माइल जो फर्स्ट जो शुरू हुआ था उसके अंतर्गत व्हाट्सएप पर उनको जो सामग्री है, कंटेंट है, वो उनको ग्रुप में शेयर कर दिया जाता था और उसका फीडबैक भी लिया जाता था। अब देखिए इसमें अपन को स्माइल 2.0 भी है, स्माइल 3.0 भी है, तो इसको कैसे याद करना है उसको भी अपन बात करते हैं। तो स्माइल 2.0 जो है, स्माइल 2.0 यानी अपन क्या कह सकते हैं, स्माइल 2.0 यानी इसको अपन स्माइल दो नंबर भी कह सकते हैं। तो दो नंबर मैंने क्या कहा, दो नंबर, तो इसको याद रख लेना। ये शुरुआत भी कब हुआ था, दो नवंबर। कब हुआ था, दो नवंबर। तो दो नवंबर 2020 को स्माइल 2.0 शुरू किया गया। तो याद रहेगा आपको स्माइल 2.0 दो नवंबर को, दो नंबर वाला दो नवंबर को आप याद रख लेना। स्माइल जो 2.0 है उसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ क्या थी, इसमें बालकों को, इसमें बालकों को घर बैठे गृह कार्य भी ऑनलाइन दिया जाने लगा। इसमें बालकों को घर बैठे गृह कार्य दिया जाने लगा। अब इसमें देखिए कुछ बालक ऐसे थे जिनके पास ये घर में मोबाइल की सुविधा थी, उनको ऑनलाइन, और जो बालक ऑफलाइन थे उनको शिक्षक घर पे जाकर, शिक्षक घर घर जाकर गृह कार्य देते थे। तो इसका उद्देश्य क्या रहा? इसका उद्देश्य ये रहा कि, कि वो जो अपन कह सकते हैं उनकी जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया वो निरंतर जारी रहे, वो निरंतर पढ़ते रहे, ठीक है। इस उद्देश्य से उनको प्रतिदिन घर घर जाकर शिक्षक या ऑनलाइन माध्यम से उनको गृह कार्य दिया जाने लगा और जो गृह कार्य उनको दिया जा रहा है उसको वापस चेक करना और जो ऑफलाइन उनको जो होमवर्क दिया जा रहा है उनके जो पोर्ट पोर्टफोलियो में उस जो प्रतिलिपि है उसको संधारित करना होता था। इसके अंतर्गत क्या होता था, जो कक्षा एक से पाँच तक के जो बालक है उनको तो प्रत्येक सोमवार को, उनको प्रत्येक सोमवार को गृह कार्य दिया जाता था। एक से एक से पाँच तक के को प्रत्येक सोमवार और कक्षा जो छः से आठ है उनको कब दिया जाता था, प्रत्येक सोमवार सोमवार एवं बुधवार को उनको ये कार्य दिया जाता था। अब आगे बात करते हैं स्माइल 2.0 के बाद में स्माइल 3.0। स्माइल बेसिक चीज़ें आपको पता होना ज़रूरी है। कब हुआ था? 21 जून 2021 को। वो दोनों 2020 में थे, ये 2021 में स्माइल 3.0 2021, सॉरी स्माइल 3.0 21 जून 2021 को। इसमें क्या क्या हुआ, इसमें जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि इसका उद्देश्य क्या था, बालकों का सर्वांगीण विकास करना। वहाँ पे तो केवल देखिए शिक्षण सामग्री की बात की जा, जा रही थी, यहाँ पे है स्माइल 3.0 का उद्देश्य बालकों का सर्वांगीण विकास करना। और बालकों के सर्वांगीण विकास करने के उद्देश्य से ये जो है क्विज प्रतियोगिता इसमें की करवाई जाने लगी। महत्वपूर्ण बदलाव क्या हुआ है इसके अंतर्गत, स्माइल 3.0 के अंतर्गत उनकी क्विज प्रतियोगिता करवाई जाने लगी स्माइल 3.0 के अंतर्गत। और ये कब हुआ, 21 जून 2021 को, ठीक है। और इसके तहत कौन सा अभियान चलाया था, समर्थ अभियान। किन के लिए, जो C W S N child with special needs, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए समर्थ अभियान इसके अंतर्गत चलाया गया। तो ये भी आप महत्वपूर्ण ध्यान रखना इसमें। और महत्वपूर्ण बातें क्या थी इन, इसके अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों के लिए, कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों के लिए और कंटेंट और गृह कार्य इसमें वर्कशीट के लिए प्रतिदिन व्हाट्सएप ग्रुप पर उनको साझा किया जाता था। और स्माइल कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था, मैंने कहा कि कोरोना काल में शिक्षा की निरंतरता सुनिश्चित हो, जारी रहे और उनको ऑनलाइन पाठ्य सामग्री विद्यार्थियों को उपलब्ध हो सके, ठीक है। और बालकों तक जो है शिक्षण अधिगम सामग्री आसानी से उन तक पहुँच सके और इसका समय समय पर फीडबैक लेना, ये सब इसके अंतर्गत आता था। तो ये स्माइल वन, स्माइल टू और स्माइल थ्री जो है कंप्लीट हुई। इसमें महत्वपूर्ण बात आपको ध्यान रखने वाली वो है कि स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत कब हुई, टू वन थ्री वो बात की बात है, लेकिन पहली चीज़ आपकी ये आती है कि स्माइल का जो फुल फॉर्म क्या है, सोशल मीडिया इंटरफेस और social media interface for learning engagement. और इसकी शुरुआत कब हुई थी, तेरह अप्रैल 2020 को, ये ध्यान रखना। तेरह अप्रैल स्माइल वन टू दोनों 2020 में और थ्री जो है वो 2021। दोस्तों अब अपन जो शिक्षण अधिगम के नवाचार है उसके अंतर्गत आगे जो नवाचार है उसकी अपन बात करते हैं शिक्षा वाणी प्रोग्राम की। देखिए शिक्षा वाणी जो प्रोग्राम है ये रेडियो आधारित प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम क्या है, तो ये एक रेडियो आधारित प्रोग्राम है और इसका जो ध्येय वाक्य है वो क्या है, प्यारे बच्चों कान लगाओ, प्यारे बच्चों कान लगाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ, ये इसका ध्येय वाक्य है। ठीक है, बेसिक चीज़ें आपको पता होना ज़रूरी है। तो शिक्षा वाणी जो प्रोग्राम है इसकी शुरुआत कब हुई थी, इसकी शुरुआत हुई थी 11 मई 2020 को। कब हुई थी इसकी, 11 मई 2020 को इसकी शुरुआत हुई थी। अब आप इसको, इस डेट को आप किस तरीके से याद करें, अभी मैं बात करूंगा। सभी जो डेट आपको आसानी से कैसे याद रहे, ये इसको एक क्रम से मैं आपको सेट कर दूंगा कि देखिए जो स्माइल जो प्रोग्राम हुआ था उस प्रोग्राम कब हुआ था, ये तेरह अप्रैल को प्रोग्राम ये स्टार्ट हुआ था और उससे जस्ट अगले मंथ में कौन से प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी। देखिए वहाँ पे 2.0 3.0 उसको आप अलग रखो। स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत कब हुई थी, तेरह अप्रैल 2020 को, और अगले महीना यानी हाँ सॉरी उसके बाद में, हाँ अब एक बार अपन इसमें क्रम से आगे देख लेंगे इसमें, हाँ तो उसके बाद में ये जो शुरुआत हुई थी कब इसकी, 11 मई 2020 को। इससे पहले मैं बात करना भूल गया था, जो हवा महल जो प्रोग्राम हुआ था, ठीक है, वो कब प्रारंभ हुआ था, पहले अपन उसके बारे में पढ़ लेते हैं एक बार। देखिए हवा महल जो प्रोग्राम है ये व्हाट्सएप आधारित प्रोग्राम है, ये आपको पता होना ज़रूरी है। पहले अपन इसके बारे में पढ़ लेते हैं। ये एक व्हाट्सएप आधारित प्रोग्राम है। इसकी हवा महल जो प्रोग्राम है इसकी शुरुआत कब हुई थी, 2 मई 2020 को। मैंने वापस ये चीज़ क्यों पढ़ाना स्टार्ट किया, क्योंकि देखिए जो स्माइल जो प्रोग्राम है वो व्हाट्सएप आधारित है और हवा महल है, ये दोनों व्हाट्सएप आधारित प्रोग्राम है। जो ने जो अभी मैंने बात करना स्टार्ट की थी शिक्षा वाणी, वो रेडियो आधारित प्रोग्राम है। तो स्माइल और हवा महल दोनों व्हाट्सएप आधारित प्रोग्राम है और वो हवा महल जो प्रोग्राम है उससे पहले अप्रैल महीने में एकदम उसी साल में दो तेरह अप्रैल 2020 को स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी और उसके अगले मंथ में ही हवा महल प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी दो मई 2020 को, ये आपको याद रखना है। इसके अंतर्गत जो महत्वपूर्ण बात क्या है, हवा महल जो प्रोग्राम है इसके अंतर्गत शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया है, इसके अंतर्गत शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया इसका जो महत्वपूर्ण उद्देश्य है उसको क्या है, रोचक एवं रचनात्मक बनाना। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को शिक्षक एवं विद्यार्थी के लिए शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया है उसको रोचक एवं रचनात्मक बनाना। और इसी उद्देश्य से प्रत्येक शनिवार को हवा महल कार्यक्रम के अंतर्गत क्या होता था, प्रत्येक शनिवार को व्हाट्सएप के माध्यम से कंटेंट भेजा जाता था। ये हवा महल कार्यक्रम का महत्वपूर्ण बिंदु है इसके अंतर्गत, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो हवा महल जो प्रोग्राम है उसका उद्देश्य था बच्चों का सर्वांगीण विकास करना और इस यात्रा में पहली क्लास से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए समस्त, चाहे शिक्षक हो चाहे विद्यार्थी हो, चाहे शिक्षक, विद्यार्थी एवं अभिभावक, उन सब के लिए पठन सामग्री जो भी जैसे अपन कह सकते हैं audio, video, animation book, e book, ये सब इसके अंतर्गत साझा की जाती थी, ठीक है। तो ये इसके अंतर्गत जो महत्वपूर्ण बात थी हवा महल प्रोग्राम के बारे में कि ये प्रत्येक शनिवार को इसमें व्हाट्सएप के माध्यम से कंटेंट भेजा जाता था, जो कि किन के लिए था, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है, शिक्षकों के लिए, विद्यार्थियों के लिए और अभिभावक सभी के लिए ये महत्वपूर्ण था। तो ये हवा महल जो कार्यक्रम था इसकी शुरुआत कब हुई थी, दो मई 2020 को। अब अपन आगे बात करते हैं, अभी मैंने बात की थी उसकी शिक्षा वाणी प्रोग्राम के बारे में। तो देखिए जो शिक्षा वाणी जो प्रोग्राम है ये अपन बात करते हैं, इसमें शिक्षा वाणी जो प्रोग्राम है ये रेडियो आधारित प्रोग्राम था। शिक्षा वाणी प्रोग्राम क्या है, शिक्षा वाणी, शिक्षा वाणी जो प्रोग्राम है ये ध्यान रखना ये रेडियो आधारित प्रोग्राम है, रेडियो आधारित प्रोग्राम है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी, अभी जस्ट उससे पहले दो मई को ये वो प्रोग्राम शुरू हुआ था, कौन सा, हवा महल। और उसके बाद में ये प्रोग्राम हुआ था उसी महीने में ग्यारह मई 2020 को, यानी लगभग नौ दिन बाद में क्रम से। तो ग्यारह मई 2020 को शिक्षा वाणी प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी। ये रेडियो आधारित प्रोग्राम था और इसका ध्येय वाक्य क्या था, इसका ध्येय वाक्य था प्यारे बच्चों कान लगाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ, ये इसका ध्येय वाक्य था। शिक्षा वाणी प्रोग्राम की शुरुआत कब हुई थी? 11 मई 2020 को। इसके अंतर्गत क्या होता था, देखिए यहाँ पे इस चीज़ को भी अपन आसानी से याद कर सकते हैं। अभी मैंने बात की थी इस प्रोग्राम की शुरुआत कब हुई थी, 11 मई। ये मई, तो 11 मई को प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी। तो ध्यान रखिए इसमें प्रोग्राम शुरू भी कब होता था, 11 बजे से। ये रेडियो आधारित प्रोग्राम था, मैंने अभी बात की थी। ये क्या था, रेडियो आधारित प्रोग्राम था, जो इस पर जो है 55 मिनट का प्रोग्राम होता था। इस पर क्या था, 55 मिनट का ऑडियो होता था। तो इसके अंतर्गत 11 जो मई से ये प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था, तो ध्यान रखिए 11 बजे से प्रारंभ होकर ये 55 मिनट तक, ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक ये जारी रहता था। तो यहाँ पे ये 55 मिनट का प्रोग्राम, इसके अंतर्गत कक्षा 1 से 2 के लिए तो क्या है, मीना की कहानियाँ, और यानी ये अपन कह सकते हैं दो पार्ट में डिवाइड था ये 55 मिनट। कक्षा 1 से 2 के लिए मीना की कहानियाँ एवं कक्षा 3 से जो 12 है उसके लिए पाठ्यक्रम आधारित सर्वे पाठों का प्रसारित किया जाता था। इसके अंतर्गत क्या होता था, पाठ्यक्रम आधारित सर्वे पाठ, सर्वे पाठों का इस पर प्रोग्राम होता था। तो ये जो शिक्षा वाणी प्रोग्राम है उसकी मूल बात थी वो मैंने क्लियर कर दी है। तो शिक्षा वाणी प्रोग्राम की शुरुआत कब हुई थी, 11 मई 2020 को, 11 मई 2020 को। और इसमें प्रोग्राम कितने बजे से कितने बजे तक, 11 बजे से लेकर 11:55 तक इसमें प्रोग्राम चलता था। ये 55 मिनट का प्रोग्राम था, रेडियो आधारित प्रोग्राम था, ठीक है, जिसके अंतर्गत पाठ्यक्रम आधारित सर्वे पाठों को प्रसारित किया जाता था। और यह कब से कहाँ से कौन सी कक्षा तक, कक्षा 1 से 12 तक के बच्चों के लिए प्रोग्राम था। तो ये बात हो गई शिक्षा वाणी प्रोग्राम की। अब अपन बात करते हैं शिक्षा दर्शन प्रोग्राम की। देखिए नेक्स्ट जो नवाचार है वो है शिक्षा दर्शन प्रोग्राम। शिक्षा दर्शन जो प्रोग्राम है इसकी महत्वपूर्ण बात है, ये एक टीवी आधारित प्रोग्राम है, या अपन कह सकते हैं ये एक टीवी आधारित प्रोग्राम था जिसकी शुरुआत कब हुई थी, जिसकी शुरुआत 1 जून 2020 को हुई थी। अब देखिए क्रम से अपन चीज़ों को पढ़ रहे हैं। अभी मैंने बात की थी शिक्षा वाणी की, तो शिक्षा वाणी की 11 मई को ये शुरुआत हुई थी शिक्षा वाणी की। और अब अपन बात करें शिक्षा दर्शन, तो उसी अगले महीने में 1 जून 2020 को शिक्षा दर्शन प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी। शिक्षा दर्शन जो प्रोग्राम है उसका जो ध्येय वाक्य क्या था, बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। ये शिक्षा दर्शन जो प्रोग्राम था उसका ध्येय वाक्य था। शिक्षा दर्शन जो वाक्य जो प्रोग्राम था, इसकी जो महत्वपूर्ण बात क्या है कि ये एक, मैंने बताई थी टीवी आधारित प्रोग्राम था जिस पर कितने पचपन सॉरी, जिसके अंतर्गत लगभग सवा तीन घंटे का ये प्रोग्राम होता था। कितने टाइम का? सवा तीन घंटे का ये प्रोग्राम होता था। तो यानी कहने का मतलब लगभग एक सौ अपन कह सकते हैं एक सौ पचानवे, एग्जैक्ट पचानवे मिनट का ये प्रोग्राम होता था, शिक्षा दर्शन प्रोग्राम। अब ये जो शिक्षा दर्शन जो प्रोग्राम है किन के लिए था? कक्षा एक से बारह तक के जो बालक है उन बालकों के लिए प्रोग्राम था, जिसके अंतर्गत क्या होता था, पाठ्य सामग्री जो है उसका प्रसारण किया जाता था। लगभग सवा तीन घंटे ये प्रोग्राम चलता था, जिसके अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक की पाठ्य सामग्री का प्रसारण किया जाता था। और शनिवार को नो बैक डे पर इसमें कैरियर, कला, क्राफ्ट, समाजोपयोगी उत्पादक कार्य आदि प्रसारित, इनके एपिसोड प्रसारित किए जाते थे। अब देखिए इसमें जो जो ये दो स्लॉट में था, कितने स्लॉट वन जो था उसके अंतर्गत साढ़े बारह से लेकर डेढ़ बजे तक इसके अंतर्गत कक्षा नौ एवं दस के लिए प्रोग्राम चलता था, प्रसारित होता था। और डेढ़ बजे से लेकर ढाई बजे तक कक्षा ग्यारह और बारह के लिए इस पे प्रोग्राम प्रसारित होता था। और स्लॉट जो सेकंड था उसके अंतर्गत तीन बजे से लेकर तीन बजे से लेकर सवा चार बजे तक, ठीक है, ये होता था कक्षा एक से आठ तक के बच्चों के लिए। तो ये इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण बात थी। तो एक घंटा ये हो गया, एक घंटा ये और सवा घंटा ये हो गया, तो टोटल ठीक है लगभग सवा तीन घंटे का ये प्रोग्राम होता था। तो शिक्षा दर्शन प्रो, ये जो शिक्षा दर्शन प्रोग्राम है उसके बारे में भी बात हो गई। तो अब देखिए इसको अपन सभी को जो है उनकी डेट को किस तरीके से अपन याद कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके बाद में आज इवनिंग को मैं जो शिक्षण अधिगम के जो नवाचार है उससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी भी आयोजित करूंगा, तो आप इसमें भाग ले सकते हैं। तो देखिए इसमें अपन बात करते हैं शुरू से इनको। देखिए बात करते हैं स्माइल प्रोग्राम। स्माइल प्रोग्राम की आप एक ही बात याद रखें कि स्माइल जो प्रोग्राम है इस प्रोग्राम की शुरुआत कब हुई थी? तेरह अप्रैल 2020 को स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी। हवा महल जो प्रोग्राम है उसकी शुरुआत कब हुई थी? अगले महीने में। हवा महल जो प्रोग्राम है उसकी 2 मई 2020 को। इसी के आगे आप याद ध्यान रखो, शिक्षा वाणी प्रोग्राम, पहले शिक्षा वाणी प्रोग्राम है और उसके बाद में शिक्षा दर्शन। शिक्षा वाणी प्रोग्राम कब हुआ था? 11 मई 2020 को। और शिक्षा दर्शन जो प्रोग्राम है वो हुआ था कब? 1 जून 2020 को। ठीक है, तो ये चार डेट जो है वो तो क्रम से याद रहेगी आपको, तेरह अप्रैल, उसके बाद दो मई, उसके बाद में ग्यारह मई और उसके बाद में एक जून। तो हालाँकि मैंने बताया स्माइल टू पॉइंट ज़ीरो वो दो नवंबर को रहेगा और स्माइल थ्री पॉइंट ज़ीरो है वो कब रहेगा? इक्कीस जून दो हज़ार इक्कीस को। अब स्माइल और जो हवा महल है ये व्हाट्सएप आधारित है, शिक्षा वाणी रेडियो आधारित है और शिक्षा दर्शन टीवी आधारित है। ये रेडियो आधारित और ये टीवी आधारित और ये व्हाट्सएप आधारित, ये इसकी महत्वपूर्ण बातें हैं। तो ये कंप्लीट हुआ यहाँ तक। अब आगे अपन इसके अलावा जो और नवाचार है उनके बारे में भी अपन बात करते हैं। जैसे राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम, ये जो क्या है इनके बारे में भी अपन बात कर लेते हैं। हाँ तो दोस्तों इसमें अपन आगे देखते हैं जो नेक्स्ट नवाचार है उसके अंतर्गत है निष्ठा। निष्ठा जो है उसका फुल फॉर्म क्या? National initiative for school heads and teacher teachers holistic advancement. जो निष्ठा जो प्रोग्राम है वो उसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई? एम एच आर डी यानी मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसको शिक्षा मंत्रालय भी कहते हैं। और इसका, इस निष्ठा का जो संचालन किसके द्वारा किया जाता है? N C E R T के द्वारा। अभी मैंने कुछ देर पहले बात की थी जो दीक्षा जो ऐप था उसमें वो एक ऐसा पोर्टल था जिस पर शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाता था, ऑनलाइन प्रशिक्षण। तो निष्ठा भी एक ऑनलाइन प्रशिक्षण है, वो मंच था और ये निष्ठा क्या है, एक प्रशिक्षण है। तो इस प्रशिक्षण में क्या है, देखिए यहाँ पे स्कूल हेड्स, स्कूल के जो प्रमुख है, संस्था प्रधान एंड टीचर्स, उन सभी के लिए ये एक प्रशिक्षण, ठीक है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हाँ national institute for school heads and teachers holistic advance, यानी इस स्कूल प्रमुखों एवं शिक्षकों के लिए ये प्रशिक्षण था, ठीक है। तो निष्ठा के अंतर्गत ये महत्वपूर्ण बात है और ज़्यादा कुछ नहीं। इसके अंतर्गत इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2019 में।
निष्ठा प्रोग्राम है उसकी शुरुआत कब हुई थी? 2019 में। मोस्टली जो आप देख रहे हैं, जो केंद्र के जो भी मान लीजिए आप ऐप की बात करें तो वो एन सी आर टी के द्वारा आयोजित हो रहे हैं। राजस्थान के संदर्भ में बात करें तो mostly R S C R T के द्वारा, ठीक है। तो ये क्लियर है। अब आगे नवाचार देखते हैं, इसके अंतर्गत लगभग पाँच सात मिनट का और है। इसमें यह महत्वपूर्ण बात ध्यान रखना, निष्ठा जो 1.0 था और निष्ठा 2.0, 1.0 था जो वो किसके लिए था? शिक्षकों के लिए। और निष्ठा 2.0 है वो संस्था प्रधान है या संस्था जो प्रमुख है उन सबके लिए लागू था ये। तो देखिए इसमें अगला अपना जो नवाचार है उस कड़ी में अगला जो नवाचार है वो है ई कक्षा। ई कक्षा जो कार्यक्रम है उसकी शुरुआत कब हुई थी? 15 अक्टूबर 2020 को। ई कक्षा जो प्रोग्राम है उसकी शुरुआत कब हुई थी? 15 अक्टूबर 2020 को। इसके साधारण अपन बात करते हैं, इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य क्या था? गरीब एवं राज्य के जो गरीब एवं साधारण परिवार वाले जो बच्चे हैं उनको निःशुल्क डिजिटल स्कूली शिक्षा उपलब्ध कराना, ठीक है। गरीब एवं साधारण बच्चों को राज्य के राज्य के गरीब एवं साधारण बच्चों को डिजिटल शिक्षा उपलब्ध कराना, ये इसका मुख्य उद्देश्य था। और इसका, इस पर जो अपन बात कर सकते हैं, जैसे उस पर जो अध्ययन सामग्री है, अध्ययन सामग्री किसके द्वारा तैयार की जाती थी? R S C E R T के द्वारा। ध्यान रखिए, R S C R T के द्वारा इसकी जो अध्ययन सामग्री वो इस पर डाली जाती थी, ठीक है। और इस ये एक यूट्यूब चैनल है, इसके माध्यम से मिशन ज्ञान ऐप लॉन्च किया गया था, ठीक है। इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो मिशन ज्ञान ऐप है वो भी लॉन्च किया गया था, ठीक है। इसमें जो महत्वपूर्ण थी, कक्षा एक से बारह तक के जो हिंदी माध्यम का मैटर भी इस पर उपलब्ध होता है, और कक्षा एक से बारह के जो विशेष श्रेणी वाले जो बालक हैं, विशेष आवश्यकता वाले हैं, और कक्षा तीन से बारह तक के जो अंग्रेजी माध्यम है उनको यहाँ पर मैटर उपलब्ध होता था, ठीक है। आगे देखते हैं शिक्षण अधिगम नवाचारों में। दोस्तों नो बैक डे ये जो नवाचार है, इस नवाचार की जो शुरुआत है अपन कह सकते हैं घोषणा। घोषणा कब हुई थी? 20 फरवरी 2020 को। इसकी घोषणा तो 20 फरवरी 2020 को हुई थी। और इसका जो प्रारंभ कब हुआ था? जो अभी 2022-23 का जो सत्र अभी चल रहा है उस सत्र में इस नो बैग डे नवाचार की शुरुआत की गई। देखिए नो बैग डे जो इस नवाचार किया गया, इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या था? बालक की अंतर्निहित अंतर्निहित क्षमताओं को निखारना। महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या था? नो बैग डे अंतर्निहित क्षमताओं को निखारना। इसके अंतर्गत क्या था, जैसे प्रत्येक शनिवार को अलग अलग थीम पर इसमें प्रोग्राम आयोजित किए जाते हैं। इसके अंतर्गत अलग अलग थीम पर ये कार्यक्रम होते हैं। इसमें जैसे अपन बात करेंगे, इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि ये इसके अंतर्गत क्या होता था, कक्षा एक से बारह तक के जो जितने भी बालक हैं सरकारी विद्यालय में, उनको बिना बैग के विद्यालय आना होता था। ठीक है भाई, बैग लेकर नहीं आएंगे तो सीधी सी बात है कि विद्यालय में कुछ ना कुछ अपन कह सकते हैं कुछ हटकर नवाचार करेंगे, कुछ गतिविधियाँ करेंगे। लेकिन नो बैग डे जो प्रोग्राम है उसके अंतर्गत जो शनिवार है उनको बांटा गया है। ठीक है, जैसे अपन बात करते हैं शनिवार, अगर जैसे पहला शनिवार होगा उसको कौन सा थीम उसकी क्या रहेगी, दूसरा जो शनिवार है उसकी क्या थीम रहेगी, इसको आप समझिए और आसानी से याद भी हो जाएगी। पहला जो शनिवार था उसके अंतर्गत क्या होता था, इसकी थीम थी राजस्थान को जानो, राजस्थान को जानो। भाई सबसे पहले आपको इसको तो कुछ रटने की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, दूसरा जो शनिवार था वो है उसकी थीम थी भाषा कौशल का विकास, भाषा कौशल का विकास। अभी देखिए अपन इनको कैसे याद करते हैं। तीसरा जो शनिवार था उसकी थीम थी खेलेगा राजस्थान बढ़ेगा राजस्थान। चौथा जो शनिवार था उसका था थीम क्या थी, मैं वैज्ञानिक बनूंगा। और पांचवा जो शनिवार था उसकी थीम थी बाल सभा मेरे अपनों के साथ। अब देखिए ज़्यादा तो इसमें नहीं है, लेकिन महत्वपूर्ण बात आप देखिए, सबसे पहला अगर शनिवार की आपको पूछा जाए तो आप सबको पता है कि इसमें राजस्थान को जानो, ये पहली बात है। ठीक है, दूसरा यहाँ पे देखिए महत्वपूर्ण इसमें क्या है, भाषा कौशल का विकास। तो दो शब्द आप ध्यान देख लेना, आपको दिए जाएं अगर उसमें थीम में से, तो आप देखना कि भाषा कौशल का विकास है तो इसके अंतर्गत क्या है, मेन चीज़ क्या है, भाषा का विकास। तीसरा है शनिवार जो है उसके अंतर्गत खेलेगा राजस्थान, तो यहाँ पे जो महत्वपूर्ण शब्द है खेलेगा राजस्थान। ठीक है, चौथा जो शनिवार है उसमें महत्वपूर्ण है मैं वैज्ञानिक बनूंगा। तो देखिए दूसरे में दो शब्द है, भाषा कौशल का विकास। तीसरा जो शनिवार है उसमें खेलेगा राजस्थान।
बढ़ेगा राजस्थान। और चौथा जो है उसके अंतर्गत चार शब्द है वैज्ञानिक, ठीक है, यहाँ पे तीन शब्द है खेलेगा और यहाँ पे दो शब्द है भाषा। तो मेरे हिसाब से ये ट्रिक आपके लिए काफ़ी बेटर रहेगी। और पांचवा जो शनिवार है उसके अंतर्गत जो बाल सभा होती है उसके अंतर्गत उसके जो अभिभावक है वो भी उसमें सम्मिलित होते हैं। कौन से शनिवार को? पांचवें शनिवार को। तो आपको डायरेक्टली अगर पूछा जाए कि तीसरा शनिवार जो होता है उसकी नो बैग डे को थीम क्या होती है, तो आप याद रखो खेलेगा राजस्थान बढ़ेगा राजस्थान। और अगर चौथा की बात की जाए तो आप बता देना मैं वैज्ञानिक बनूंगा। और पांचों के बारे में अगर आपको पूछा जाए तो बताना है बाल सभा मेरे अपनों के साथ, ठीक है। और पहला जो शनिवार है उसके अंतर्गत है ही, कोई दिक्कत नहीं। तो ये चीज़ हो गई। अब जो नो बैग डे जो है उसके अंतर्गत जो ग्रुप बनाए जाते हैं वो कक्षा वाइज नहीं बनाए जाते। महत्वपूर्ण बात क्या है, इसके अंतर्गत कक्षा वाइज नहीं होते हैं, ये ग्रुप बने होते हैं विद्यालयों में किस नाम से, जैसे कक्षा, इनके बारे में भी मैं लिख देता हूँ। इसके अंतर्गत जो गतिविधि है वो कैसे होती है, कक्षा वाइज नहीं होती कि कक्षा एक के बच्चे अलग समूह में रहेंगे, दो के, ये समूहवार होती है जिसके अंतर्गत कक्षा का कोई इश्यू नहीं होता है, पूरे स्टूडेंट मिक्स्ड होते हैं एक ही ग्रुप में, कोई थर्ड क्लास का, कोई सिक्स क्लास का है, कोई एट्थ क्लास का है, कोई सेकंड क्लास का है, इस तरीके से उसके अंतर्गत बच्चे होते हैं। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं जो समूह जो बनते हैं उनका नाम भी देख लेते हैं, कई बार पूछा जा सकता है समूह और उसका नाम क्या होगा। तो कक्षा एक और दो के जो बच्चे होते हैं, अपन सॉरी अपन कह सकते हैं उस समूह नाम, ये तो हो गया कक्षा समूह है और हो गया उस संबंधित समूह का नाम। तो कक्षा एक से दो है के जो बालक है उनका समूह का नाम रहेगा अंकुर, ठीक है। कक्षा तीन से पाँच, कक्षा तीन चार और पाँच है उनका समूह का नाम रहेगा प्रवेश। कक्षा छः सात आठ जो है समूह है उसका नाम रहेगा दिशा। और कक्षा नौ दस जो समूह है उसका नाम रहेगा क्षितिज। और कक्षा ग्यारह और बारह उस समूह का नाम रहेगा उन्नति। तो मेरे हिसाब से इसमें भी कोई आपको दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि सबसे पहली चीज़ होती है अंकुर, ठीक है। और उसके बाद में वो हमारे जब हमको दिखाई देने लग जाए एक तरीके से वो प्रवेश, और फिर आ जाता है कक्षा छः से आठ, ठीक है, उसकी एक दिशा प्रारंभ हो जाती है कक्षा छः से ठीक है। और दिशा कौन सी यहाँ पे, क्षितिज, और अंतिम जो ग्यारह बारह एक उन्नति इसके अंतर्गत हो गई। तो ये बात थी नो बैग डे प्रोग्राम से संबंधित, नवाचार से संबंधित महत्वपूर्ण ये चीज़ नवाचार है, इसके अंतर्गत क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी संभावना है। देखिए शिक्षण अधिगम का जो नवाचार है उसके अंतर्गत कई क्वेश्चन इसके अंतर्गत है। तो अब अपन एक और देख लेते हैं इसमें महत्वपूर्ण छोटा सा।
देखिए, ये अपना अगला जो नवाचार की बात कर रहे हैं उसमें है R K S M B K, very very important. R K S M B K हैं, इसकी शुरुआत कब हुई थी? 11 जुलाई 2022 को। R K S M B K, इसका फुल फॉर्म क्या है? देखिए, राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम। तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम, ये आपको ध्यान रखना है। इसका पूरा नाम क्या, कई बार इस तरीके से भी आ जाता है, आर एम एस के बी या और कुछ भी नाम, इस जो नाम है उसी को आगे पीछे करना, तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी मेरे हिसाब से। तो R K S M B K, इसकी शुरुआत कब हुई थी? 11 जुलाई 2020 को। और ये जो कह सकते हैं इसको 2022 का जो सत्र है, 2022-2023 का जो सत्र है, इससे ये कार्य कर रहा है। इसके बारे में अपन बात करें तो देखिए, ये जैसे R K S M B K यानी एक ऐप है जिसे अपन मोबाइल में भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं, R K S M B K app को। इस ऐप की जो महत्वपूर्ण बात क्या होती है, जैसे पहले आपको बता, जैसे मैंने स्माइल जो प्रोग्राम के बारे में बात की थी, स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत क्यों गई थी, क्यों की गई थी कि कोरोना काल के दौरान बच्चों की शिक्षा बाधित नहीं हो, इस उद्देश्य से स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी। लेकिन आप सबको पता है कि कोरोना काल के अंतर्गत बच्चों की शिक्षा निश्चित रूप से बाधित हुई थी। उसको प्रयास के बावजूद भी अधिक कुछ बच्चे ऐसे हैं जो आप जानते ही चीज़ को, देखिए ऑनलाइन माध्यम ऑनलाइन होता है, ऑफलाइन ऑफलाइन ही होता है। तो उसके अंतर्गत ये बड़ा अंतर हुआ कि एक सजीवता नहीं रहती है कहीं ना कहीं। तो उस ऑफलाइन क्लासें ना होने के कारण प्रत्येक बालक पर ध्यान नहीं दिया जा सका, जिसके कारण उनका निश्चित रूप से उनको अधिगम में लॉस हुआ है। तो उस कोरोना काल के दौरान उनकी शिक्षा बाधित नहीं हुई, इसके लिए तो स्माइल की प्रोग्राम हुई थी। और जिन लोगों को जो अपन कह सकते हैं जो लॉस हुआ है शिक्षण अधिगम का, उस लॉस को रिकवर करने के लिए, उसको कवर करने के लिए, उसकी भरपाई करने के लिए, उसको रिकवर करने के लिए इस ऐप की शुरुआत की गई है R K S M B K. अब भाई मैंने समझा दिया महत्वपूर्ण, तो इस बात को आपको पता है कि R K S M B K में क्या होगा कि जो बच्चे कक्षा में पिछड़ गए हैं उन बालकों को जो बेसिक स्तर अपने स्तर पर लाने का उद्देश्य है इसके अंतर्गत। तो इसके अंतर्गत क्या होता है, समूह बनाए जाते हैं अपने आप, ऑनलाइन समूह बनते हैं इसके अंतर्गत। ऑनलाइन इनका अपन पेपर आता है बोर्ड के द्वारा, ठीक है, आगे से R S C R T के द्वारा विद्यालय में पेपर आते हैं। और इसके अंतर्गत क्या होता है, टिक लगाना होता है, केवल वस्तुनिष्ठ टाइप के क्वेश्चन होते हैं।
जिसके अंतर्गत टिक लगाना होता है और शिक्षक को इसमें कुछ भी चेक नहीं करना होता है। शिक्षक को क्या करना होता है, इस ऐप पर स्कैनिंग करना होता है, उस जो उसने पेपर दिया है उस ऐप को स्कैनिंग करना होता है और इसको सबमिट करना होता है। और ये जो है उसके बाद में लगभग तीन चार दिन में वो पूरा चेक हो जाता है ऑनलाइन अपने आप ही, और उसकी रिपोर्ट बनकर ऑनलाइन अपने आप ही आ जाती है। अपन को क्या होता है, शिक्षकों को सिर्फ उनका पेपर लेना होता था और उस कंटेंट की स्कैनिंग करके उसको आगे भेजना होता है और उसके बाद में इनका समूह बन के आ जाता है, समूह फर्स्ट, समूह टू। तो समूह टू के जो बालक होते हैं उन पर कुछ विशेष ध्यान देने की ज़रूरत होती है, ये इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण बात थी। तो आ, मैंने बता दिया महत्वपूर्ण, इसका जो संचालन किसके द्वारा किया जाता है, इसका संचालन R S C R T के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? संचालन R S C E R T के द्वारा, ठीक है। और अब इसमें देखिए, इसके अंतर्गत मैंने अभी बात की थी कि जो इसके अंतर्गत समूह दो बनते हैं, जैसे साठ प्रतिशत से ऊपर जिन बालकों के नंबर आ जाते हैं, ठीक है, वो किसमें आता जाता है, समूह वन में। और समूह टू में कौन होते हैं, साठ प्रतिशत साठ प्रतिशत से ऊपर वाले और साठ प्रतिशत से नीचे जो वो, वो आ जाते हैं समूह टू के अंतर्गत, ठीक है। और इस लर्निंग लॉस को रिकवर करने के उद्देश्य से विद्यालयों में वर्कबुक भी शुरुआत की गई। वर्कबुक का मतलब यहाँ पे कार्य पुस्तिका। तो वो जो वर्कबुक विद्यालयों में बच्चों को दी गई, उसका उद्देश्य क्या था, जो शिक्षा में पिछड़ गए उनको समूह वन में लाने का प्रयास करना। इसके अंतर्गत जो वर्कबुक का नाम भी आपको कई बार पूछ लिया जाता है, जैसे कक्षा एक में जो वर्कबुक चलती है उस वर्कबुक का नाम क्या है, तो ये भी महत्वपूर्ण है। तो कक्षा एक में जो वर्कबुक चलती है उसका नाम है अपन प्रथम, उसका नाम ही क्या है, उसका नाम ही प्रथम है। जो कक्षा दो है उसमें जो वर्कबुक चलती है उसका नाम है पल्लव। और कक्षा जो तीन है उसमें जो वर्कबुक चलती है उसका नाम है पहल, ठीक है। कक्षा जो चार है उसमें जो वर्कबुक चलती है, चार और पाँच दोनों में सेम चलती है। कक्षा चार और पाँच में जो वर्कबुक चलती है उसका नाम है प्रयास। और कक्षा छः और सात में जो वर्कबुक चलती है उसका नाम है प्रवाह। और कक्षा आठ में जो वर्कबुक चलती है उसका नाम है प्रखर। तो ये वर्कबुक का नाम है, तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना ज़रूरी है। कक्षा एक में ये हो गया प्रथम, पल्लव और पहल, और प्रयास, प्रवाह, प्रखर। तो ये आपको थोड़ा पाँच सात बार रिपीट करना पड़ेगा, तब जाके ये चीज़ें याद हो जाएगी। तो ये आपका था शिक्षण अधिगम के नवाचार से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो। तो आप दोनों वीडियो देख लोगे तो निश्चित रूप से कोई दिक्कत नहीं है कि शॉर्ट में मैंने ये सब चीज़ें क्लियर करवा दी हैं और आज से इसके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो भी मैं डाल दूँगा। तो ज़रूर आप एक ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन है उनको ज़रूर देखना, निश्चित रूप से आपके सिलेक्शन में ये सब चीज़ें सहायक रहेगी और अगर आप कुछ हटकर कार्य करोगे तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन भी होगा। धन्यवाद।